जैश्री गनिशाय नमः दोस्तों स्वागत है आप सभी का दुनिया के नंबर वन जोतिष यूट्यूब चैनल स्ट्रोसीष टीवी पर मैं निहाराजपूद हर दिन की तरा आप सभी के लिए लेकर आई हूँ दैनिक राश्री पर तो आज का ये वीडियो बहुत खास है क्योंकि आज मैं आपके ही एक सवाल को शामिल करने वाली हूँ आपने हमसे पूछा था कि हर वर्ष चार महीने के लिए क्यों भगवायन विष्णू सोजाते हैं तो इसका सम्मंध आपको समझना है लेकिन इन सब में देव शैनी एकादुश्री को बेहत खास माना गया है ऐसा इसलिए क्योंकि पौरानिक कथाओं के अनुसार देव शैनी एकादुश्री की तिथी को भगवान विष्णू भगवान शिव को श्रिष्टी के संचालन का कारेभार सौप कर योग निद्रा में चॉले जाते हैं और फिर चार महीने बाद देव श्रुष्री के दिन वापस नीन से जाग कर शिष्टी संचालन की कमान संभलते हैं सनातन द्धर्म में इस चार महीने की अवधी को चाप्तूरमास कहा जाता है इस चार महीने की आवधी में भगवान विष्णू के अनुपस्तिती की वज़े से किसी भी प्रकार के मांगलिक कारे जोसे उपनयन, नामकरन, मुंदन, शादियादी यह सब वर्जुत हो जाते हैं हाला के इस दोरान पूजा, पार्ट, दान, धर्म, यह सब कर सकते हैं से कई गुना ज़्यादा फल मलता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि आखिर भगवान विष्णू, देवशैनी, एकादशी से चार महीनों के लिए योगने द्रामे क्यों चले जाते हैं इस एकादशी के वरत को करने से पुरोजनम की बाधाई ही दूर होती है इस पवित्र एकादशी के फल लोक और पढलोक, दोनों में उत्तम कहे गए हैं क्योंकि इस वरत को करने से हजार गौदान के समान पुर्ने प्राप्त होता है और जीवन में सुक समृध ही आती है तो बहुत सारी खास बाते हम करेंगे कामिकाई कादशी के बारे में और वीडियो के आखिर में आपको कता सुनाई है लेकिन पहले जान लेते हैं आज का पंचान क्या है तारीक है चार दिन है बुद्धवाल माहे श्रावन पक्ष है कृष्ण तिथी की बात करें तो वहें एक आदशी नक्षत रहे मरिप शेरा चंदर देवाद वर्षब राश्री में रहेंगे वहीं अभी जीत मुरत की बात की जाए कि आज कोई भी शोब मुरत नहीं है राहुकाल बारा बच कर 27 मिनट से दो पहर के दो बच कर 7 मिनट तक है दिशाशुला जुक्तर दिशा में वहीं चंदरवल की बात की जाए तो वर्षब कर्क सिंग वर्षचित धनु और मीन राश्रियों में चंदरवल देखने को मिलेगा सुरियोदे प्राता पांच बच कर 13 मिनट पे तो सुरिया शाम को 7 बच कर 10 मिनट पे यह होगी पुरी पंचान की जानकारी कामिका एकादश्री है कामिका एकादश्री पर भगवान विष्णों का पूजन जब करते हैं तो बहुत ही अत्यंत फलकारी माना गया है कि विष्णु जी की यदि को यदि संतुष्ट करना हो तो उनकी पूजा तोलसी पत्रों से करें ऐसा करने से ना केवल भगवान जो है प्रसन होंगे बल्कि आपके सभी कष्टों को दूर करेंगे कामिका एकादश्री की कथा सुनना भी यप करने के समान है तो और भी हम इ आपको बहुत पसंद आती हैं आपके कॉमेंट आप जो लिखते हैं और बहुत सरे आप चीजे और भी पूछते हैं मुझसे तो मैं कोश्रिश करती हूं कि आने वाली वीडियो में शामिल करके उसका जवाब दे सको समय के अभाव के कारएं बहुत जादा मैं इसको बढ़ कर सकते हैं बाकी कोई हमसे बात करना चाहता है कि अपकी लाइफ में प्रॉब्लम है किसी प्रॉब्लम से फसे हुए हैं समाधान नहीं मल रहा है तो लीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आपको एस्टो सेजवागता का लिंक डाल दिया है आपको क्लिक करके हमसे बा प्रेमियों को आज के दिन सांथी के प्रथी आदर व्यक्त करना चाहिए, प्रेम जह कहते हैं, रिस्पेक्ट देने से रिस्पेक्ट मिलती है, तो आज के दिन आपको अपने प्रेमिय को रिस्पेक्ट देना चाहिए, ओफिस में आज आप छाई रहेंगे, आपके काम के आज के दिन पूरे दमाग को अपना खुला रखिए तब ही आप चीजों को पढ़ पाएंगे, समझ पाएंगे, महनत कर रहे हैं छात्रों को आज खुद को साबित करना होगा, इसके लिए अपने मार्ग में आ रहे ही सभी बाधाओं को दूर करते लिए अपनी एकागर शक्त अब बात करते हैं वरिशब राश्री के जातकों की, सेहत के नजरिये से आज का दिन थोड़ा ठीक नहीं है, इसलिए जो भी खाएं उसके प्रतिसाव धन रहे हैं, आज के दिन धन के मामलों में अच्छा रहेगा, बात करे फैमिली लाइफ की, तो आज के दिन पारिवारि करने के लिए कड़ी महनत करने की जरूरत है, अगर व्यापायर की गति को आपको धीमी लग रहे हैं, और आप कोई हल नहीं निकाल पा रहे हैं, तो किसी अनुभवी शक्स से बात करने की कोशिश करें, उनकी सही सला आपके कारोबार के लिए अच्छी हो सकती है, जौब कर कर लिजाए, स्टुडेंट्स की तो आज के दिन जो है, बहुत महत्पोन है, क्योंकि आप एक छोटा सब प्रयास आपको बड़ी सफलता दे सकता है, ग्रहिनी आज के दिन अपने जीवन साथी के व्यवहार को देखकर थोड़ी चकित सी हो सकती है, शुबंक साथ है, आज पैसे खर्च नहीं करें, तो बहतर होगा, आर्थिक रूप से मजबूत रहने के लिए, आज आप तहीं निवेश भी कर सकते हैं, फारिवारिक जीवन में आ रही, आर्थिक परिश्रानियों का निदान होगा, वहीं प्रेम संबंध में की बात कर लिजाए, तो लव मे आज का दिन अच्छा रहने की पूरी मीध है, आज बिना किसी की मदद के भी आप अच्छी तरह से पढ़ाई कर पढ़ाई आज के दिन बहुत खास रहने वाला है, कोई मन पसंद इच्छा आपकी पूरी हो सकती है, शुबंग 5 है, शुबरंग है हरा और फिरोजी और रुपाई के तौर पर आज के दिन क्या करना है, आज के दिन आपको शिवजी की अराधना से दिन की शुरुवात करनी है, और ग आज खुल कर अपनी बाते अपने परिवार के सदस्यों से कर पाएंगे और उनकी बातों को भी गौर सा सुनेंगे, प्रेम जीवन में रिष्टे को मजबूत बनाने के लिए आपको कुछ कदम उठाने के आविश्रक्ता है, वहीं जॉब करने वालों की बात की जाए, तो कारिश्यत्र में अपनी श्रमता का भरपूर प्रियोग कीजिए ताकि आपका प्रदर्शन आपके अधिकारियों तक पहुंचे और वहाँ आपके काम को सराहे, और बीच में जो लोग आपके काम में हाल से शेप कर रहे हैं, उनको इनका सबक बर जाए, आज किसी नई वस् चीज को इग्नोर कर दीजे, शात्रों को आज फोकस होकर पढ़ाई पर ध्यान देने के जरूरत है, महीं जो इस राश्री की ग्रहिनिया है, दिन आपके लिए विशेश रूप से फलदाई होगा, घरेलू कामों से मुक्ति बल सकती है, शुबंक आज है, शुकरंग है, काल और नीजा और रुपाई के तौर पर आज के दिन गर्णपती की फूजा जरूर कीजे और उन्हें दुरवा चड़ा, ये भागे स्टार के तौर पर मैं आपको दूदी पांचनों से साढ़े तीन स्टार, अब बात करते हैं सिंग राश्री के जाटकों की, तो आज के दिन पर इरिटेट करेंगी, लव लाइफ की बात करते हैं, तो प्रेम प्रसंग के बारे में इधर उधर ज्यादा बाते ना करें, रिष्टों को नजर लगते देर नहीं होती, आज आपको पने काम का लेखा जोका, जो ये आपारिंग उनकी बात कर रहे हैं, देखने के जरूर प्रेम के मैरेड लोगों की तो पती-पत्नी जो है दिन के अन तक आप अपने लिए समय निकालेंगे, कहीं घुमने जाने के प्लानिंग कर सकते हैं, वहीं जो हमारे चात्र है, आज के दिन आपका क्रेटिव काम ही आपको जो है अच्छे रिजल्ट दिलाएगा, वह सफीद मोतियों की माला गले में धारन कर लिए स्वास्त बातो रहेगा, वाग स्टार के तौर पर मैं आपको दूँगी पांच में से साधे तीन स्टार, अब बात करते हैं कन्या राश्री के जातकों की, हेल्थ के बारे में जरूत से ज्यादा चिंता मत कीजिए, निश कामली लाइफ की, तो पारिवारिक जिवन का सुख वही मनुष्य ले पाता है, जुसका सम्मान करता है, इसलिए आज आपको भी इस बात को गांट बांधने के जरूरत पढ़ सकती है, जो राश्री के जातक प्रेम सम्मंध में है, आज लवमेड के साथ पूरा समय बिताए अगर इस तराश्री के हम मैरेड लोगों की बात कर लें, तो आज उत्साह और प्यार के अधिकता रहेगी, कई दिनों सो जिस एहसास के आप उमीद लगाए बैठे थे, आज आपको उसका एहसास हो सकता है, आज आज आपको अपनी जीवन साथी को देखकर लगीगा, किस स सकता था, अब बात करते हैं, चात्रों की तो आज का दिन सफलता देने वाला है, आगर आप किसी कॉम्पेटिशन के तर्यारी कर रहे थे, तो उसमें भी आपको उच्छा रिजल्ट मेरेगा, गुरहेनिया जो है, आज अपने किसी फ्रेंड के सांथ, किसी रिलेटिव के सा सकती है, अपने लिए आज खरीदारी कर सकती है, शुबंग पांच है, शुबरंग एहरा और फिरोजी और रुपाय के तौर पर राज के दिल, किसी साधु संत को एक समय का भूजन कराई है, बहुत अच्छा रिजल्ट मेलेगा, भागिस्टार के तौर पर मैं आपको दू आज फैमिल लाइफ की बात की जाए, तो अपनी खुशी परिवार संगर बातना चाहते थे, तो आज के दिन वो चीज पूरी नहीं हो पाएगी, जिससे आपका मन उदास हो जाएगा और आपका दिन बरबाद साप महसूस करेंगे, लव लाइफ की बात करें तो प्रेम आज आपसे संपर्थ करेंगा, जो इस राशी के हमारे जो लोग हैं, आज घर के कामों को खाली वक्त में निप्टा सकते हैं, वहीं मैं वहीं जीवन की बात की जाएगा, तो आपका जीवन साथी आपको इस बात का हैसास दिलाएगा, कि वाकई में आप दोनों के बीच शा दिख रही है, लेकि दोनों के बीच प्यार बना रहेगा, शुबंक साथ है, शुबरंग है, क्रीम और सफेड रुपाई के तौर पर आज के दिल सुरे देवता की पूजा कीजिए, भाग स्टार के तौर पर मैं आपको दोंगी पांच में से साध है तीन स्टार, अब बात दिन उसमें आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलने वाला है, आज आपके स्वभाव को इसराहा जागा, घरवालों के प्रती विनमृता से वेभार करेंगे आप, प्रेम जीवन में आज आपका प्यार मुकमल होगा, आपके अपने प्रियतन के साथ आपका ही रोमांस के शनव्यतीत कर सकते हैं, वहीं इस राश्री के बाद करें हम जो इस राश्री के जॉब करने वाले लोग हैं, आज आपने कुछ समय अपने व्यक्तितों को निखारने में भी लगा सकते हैं, वहीं जो हमारे व्यापारी जातक हैं, आज अपनी भावनाओं को किसे के सामने ज जलत फहमें आज दूर हो सकती हैं। मतमा के मरीजों को आज अपना खास थ्यान रखने की जरूरत है। आर्थिक जीवन पहले से बहुत बहुत रहने वाला है। कहीं सद्धन मिलने की संभावना है। वहीं फैमली में आज किसी के अचानक तवित खडाब हो जाएगी। प्रेम जीवन में आज कुछ ऐसे लड़ने लेने होंगी जो प्रेम की डोर को मजबूत बनाए रखे। हाला कि आपका प्रयाज जल्दी ही नाराज हो जाएगा। तो कोई भी ऐसा काम ना करें जिससे उनके दिल को ठेस पहुँचे। जौब करने वालों की बात की जाए तो कारी शेत्र में आज नई उचाईयों को चुएंगे और बेहत खास महसूस करेंगे। अब हत्र भाशा बोलने वाले लोगों और जलन की भावन रखने वाले लोगों से आज दूर रही है। व्यापारी वर्ग के लोगों के लिए आज का दिन खास है। व्यापार के विस्तार की दिश्रमी आज आप प्रयास कर रहे थे तो महनत रगलाएगी। आज के दिन मैरेड लोगों की बात कीजा तो आपका जीवन साथी इस बात से आपसे रूट सकता है कि आप उनके साथ ज़्यादा समय नहीं बिताते। जो हमारे चातर हैं आज के दिन खासा मैतो कांश्री होगा। खुद को पढ़ाई के विलिए समर्पित कर दें क्योंकि आज की गई महनत कल रगान जरूर डलाएगी। ग्रहिनी आज घर के माहौल को बहतर बनाने के लिए कुछ बदलाव कर सकती है। आज कुछ ऐसा दिन है जब चीजे उस तरह से नहीं होंगी जैसा आप चाहते हैं। अच्छी नींद अच्छी सिहत के लिए बहुत ज़रूरी है। आप थोड़ा देक सो सकते हैं। महीं आज के दिन आर्थिक लाब होने के प्रबल योग बन रहे हैं। धन के मामले में भाग्यवान रहेंगे। फैमली लाइफ में भी मन चाहे फल मिलने वाले हैं। जो गर से दूर रहते हैं। वो आज घर जाने का प्लान बना सकते हैं। लेकिन लवर्स की बात कर लें तो आज एक दूसरे की याद सोने नहीं देगी। पार्टनर आज आज आपसे किया कोई वादावेर नहीं निभा पाई तो उसका बुरा मत मानिये। साथ बढ़कर मामले को सुलझाइए। अब बात करते हैं। जो जॉब करते हैं उनकी तो कारिशित में परिस्थितियां आपके अनुकूल नजर आ रही हैं। लहाज आज अपने कारिश्थल पर आपको अच्छे पर ना मिल सकते हैं। जो इस राश्ची के बिजनसमैन है। आज के दिन अव्यापार में मुनाफ़ा हो सकता है। व्यापार के विस्तार के बारे में भी आप सोच सकते हैं। जो ववाहित लोग हैं आज अपने जीवन साती को उनकी उमीद के अनुसार ज्यादा वक्त नहीं दे पाएंगी। इससे आपके रिष्टे में तक्रार संभव है। चात्रों के लिए आज का दिन खास रहेगा। हलाकि आप दोनों के बीच मन मुटाओ के स्थती होने की संभावना है। शुब अंग 6 शुबरंग है पारदर शिर गुलावी और पाए के तौर पर किसी लाचार अपाहिज रोगी आदी की सहायता कीजे। पारिवार एक जीवन अच्छा राएगा। भागेस्तार के तौर पर मैं आपको दूँगी पांच में से साढ़ी तीन स्थार। आप बात करते हैं कुम्ह राश्री के जाते होगी। स्वास्त के प्रती आज आपकर नुजर्या वदल सकता है। आज आपको समझ में आएगा कि स्वास्त को बहतर करने की सोच ही काफी नहीं है। सुधार लाने की या कुछ काम भी आपको करने पड़ेंगे। पैसो की बात की जाए तो धन प्राप्ती होने की संभावना है। धन का सदुपयोग भी करना होगा आपको। वहीं जो इस राश्री के लोगों की फैमिल लाइफ की बात कर ले तो अच्छे फल मिल सकते हैं। शाम के वक्त घर में महमानों का आना संभाव है। प्रेमियों के लिए दिन शुब है। आतम श्रास में वृदि होगी। इस राश्री के मैरिड लोगों की बात की जाए। शादिक के वक्त किए गए सारे वादिश सचे हैं आपको ऐसा है। है मैं अशूस होने वाला है। शुमंग चार है, शुबरंग है भूरा और सलेटी और उपाई के तौर पर आज क्या करना है आपको बुद्ध के बीज मंत्र का जाप करना है भाग स्टार के तौर पर मैं आपको दूंगी पांच में से चार स्टार अब सबसे आखर में बात करेंगे मीन राश्री के जाते हैं स्वास्त के प्रती आज ज़्यादा चिंता करने के आविश्च्छा नहीं को कि आज आपका स्वास्त अच्छा रहने की पूरी उम्मीद है पैसो के लिए नेन के मामले में आज का दिन अच्छा है वहीं पारिवारिक जीवन आज काफी सुकून भरा रहेगा परिवार के सदस्यों के साथ आज किसी धार्मी का स्थल पर जाना हो सकता है वहीं जो लवर्स हैं इस राश्री के आज जिल्दगी में थोड़ा बदलाव आपके आ सकता है खारने में थोड़ा समय लगाने वाले हैं वहीं जो हमारे married couples है आज के दिन आप दोनों पती-पत्नी मिलकर कहीं घुमने जाने की योज़ना बना सकते है वहीं छात्रों की बात किजाए तो आज का दिन नई उमीद लेकर आएगा आप दोगुनी मेहनत के साथ उस विश्र म आपको दान कर दीजिए इससे प्रेम सबंदत्चे रहेंगे भागिस्तार के तौर पर मैं आपको दूंगी पांच में से साध है दोस्तों अभी तक हमने जाना कि जो है आज का दिन कैसा बीटेगा सभी बाराराश्टी के जात्कों के लिए अब बारी है उस खास जानकारी क जिसके विश्रम मैंने वीडियो के शुरुआत में चौर्चा की थी आपका जो सवाल था कि चातुर मास में क्यों भगवान जो है विष्णु हरी विष्णु जो है हमारे क्यों सो जाते हैं चार महीनों के लिए कहा नहीं आप जाना चाता तो इसका कथा इससे रिलेटर जो को कार्थिक मास के एक कादुशी थी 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 को यानि रवी वार के दिन इसका समापन हो गया यानि नमोंबर में 14 तारीक को तो अब मैं आपको वज़ा बताती हूं कि क्यों भगवान विष्णु योग निद्रा में चले जाते हैं तो वामन पुरान के नुसार राजा बली अपने बल और बुद्धी से तीनों लोकों पर आधिपत्य हासल कर लिया था जिसके वज़े से देवता और इंद्र को चिंता सताने लगी ऐसे में भगवान इंद्र बाकी देवताओं के साथ परम्तिता ब्रह्मा के पास पहुचे और उनसे मदद के लिए याचना की ने एक जटके में वामन देवताप की मांग को स्वेकार कर लिया लगवान विष्णु ने इसके बाद विक्राल रूप धारन कर एकदम से पूरी धरती और एकदम से पूरा आकाश नाप लिया इसके बाद उन्हें राजा बली से पूछा कि अवे तीसरा कदम कहां रखें जवाब में राजा बली ने अपना सिर उनके आगे कर दिया लगवान विष्णु ने अपना तीसरा कदम राजा बली के सिर पर रखकर देवताओं की सारी चिंता समाप्त कर दी लेकिन राजा बली के भक्ती भाव से भगवान विष्णु इतनी खुश हुए कि उन्हें वर परदान स्वरुक राजवाय विश्नु की सीया Anderson को नकार नहींस पाई उदर भगवान विश्नु के पादाल लोग चल जाने से मात लक्षमी और दियुता को नफ परेशान होते यप ने गरीब स्थुरी का रूप धारन किया मात लक्षमी Sugmes वापस नाग लिया वचनबध राजा बली ने उनकी या मांग स्वेकार कर ले राजा बली की दान वीरता को देखते हुए आश्रवार दिया कि प्रतेक वर्ष आशाड मां के शुक्ल पक्ष की एक आदिश्री से लेकर कार्थिक महीने के शुक्ल पक्ष तक भे पाताल लोग म वास करेंगे मान्यता है तब से लेकर अब तक फ्रतेक वर्ष चार महीने के लिए भगवान विश्णु शृष्टी का संचालन भगवान शिव को सौपकर पाताल लोग में वास करने चले जाते हैं जिसकी वज़से चातुर मास लगता है हाला कि ब्रह्मवेर्ट फुडान क तब योग निड्रा में भगवान मिश्णु का कतिन तब कर उन से भगवान मिश्णु के शारीर के किसी अंग में निवास करने का वरदान मांगा था तब भगवान मिश्णु ने योग नDra को एक निश्चित अवधी के लिए अपने मेत्रों में स्थान देने का वर्दान दिया जिसके वज़े से आज भी चातुरमास के आवदी में योग निद्रा भगवान मिष्णु के निद्रों में वास करती है जिसके फ़ल प्रतेक बर्श चातुरमास लगते तो यह दो अलग-अलग कहानिया है जिसके करते हैं हम कहते हैं कि चातुरमास लगा हुआ है और भगवान मिष्णु के पूजा नहीं होती और चीर नेद्रा में चल लगए तो उमीद करते हैं यह आपका जो आपकी क्वेरी थी वह आप उसको सॉल्व होगई होगा हमने आपको विस्तार से बताया बाकी अगर आसी मे यह दран kicking आने वाली वीडियो में उसे शमयल करें उसका जवाब दोंगी हर श्याम पांथ मजो में आपके लिए डनिक र्सीफल के वीडियो लिखर आती हूं यह आपके राशी-पल के साथ-साथ जोतिश के बारे में जान कर देती हूं बहुत सार ही खास बाते करते हूं आज जनुन दिन है इन्निवर्सित है को आज के इन की धीर सारी शुब काम नाए सांथी अगर आपको कोई प्रॉब्लम है हम से बात करना चाहते है तो निचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस पर सेजवारता का लिंक है